और जो 32 बार वाला फॉर्मूला है आप सब उसको करते रहे हैं अगर कोई कर रहा था तो और कोई भी अगर प्रॉबलम हो तो आप मुझसे पूछ सकते हो मैं आपको ज़रूर बताऊंगी मस्कार दोस्तों कैसे हूँ आप सब आई होप आप सब अच्छे होगे अपने फैमिली और फ्रेंज के साथ खुश होगे और कुछ नया सीख रहे होगे कुछ नया काम सीख कर अपनी लाइफ को सुधारने की कोसिस कर रहे होगे मैं भी कुछ नया ही कर रही हूं आपके साथ सेयर करती हूं नया क्या कर रही हूं तो देखी पिसले तीन या चार वीडियो से मैं आप सब के साथ बोल रही हूं कि मेरी तब्ब्ब्ब ठीक नहीं है मैं बता रही हूं बार बार आपको तो दवाईयां तो मैं ले ही रही थी ठ तो अराम तो लग जाता था मुझे भी लगता था कि छोटी मुटी सी परिसानी है कोई खास ज्यादा बड़ी चीज नहीं है तो अब बचाते हो कि परिसानी क्या हो रही है ठीक है तो हो सकता है कि अब आगे एक दो हफ्ते तक वीडियो मैं आप सब के साथ सेयर ना कर पाऊं क क्योंकि परिसानी थोड़ी सी बड़ी हो गई है और जिसकी वजह से अब मैं वीडियो बगरा शूट नहीं कर पाऊंगी क्योंकि हमारा जो व्लॉग चैनल है उस पर मुझे वीडियो जो सूट करने है एक्सरसाइस के घर से जुड़े हुए अपने टारस के यही सूट करती मैं बाहर तो मैं नहीं जाती हूँ बिल्कुल कम जाती हूँ घर से जुड़ा हुआ कोई बहुत ज़्यादा जलूरी काम होगा तो ही मैं बाहर जाती हूँ या फिर मुझे कोई ऑफिसियल काम जो होता है जैसे बैंक वगरा का वो करना होता है तो ही जाती हूँ तो ऐसे सार तो काफी दिनों से काफी दिन तो नहीं कहोंगी मतलब कि मैं धीरी-धीरी करके अगर आपको बताओं देड़ दो महिने से जादा टाइम हो गया है मेरे दोनों पैरों में काफी दर्द था तो मैं exercise करती थी थोड़ा बहुत फरक पर जाता था मुझे लेकिन कभी-कभी ऐसा हो कूछ करती हूँ जैसा कि मने आफ को भी बताया है उसकी बाद भी दवायाओं भी ले एक्सराइस करती थी चैंड मुझे तूछ काम भूरा करती थी और करना की बादस्ते लगभभाग घर पे रहते हैं, एक्सराइज साइज हमेशा ही करने लगे थी, तो मेन प्रॉब्लम में वाहिए, पैरों की दर्द की वज़े से, मैंने भी सुरुआत में इग्नोर मारा कि चलो है, एक्सराइज की वज़े से होरा होगा, सारा दिन ऐसी चला जाता था, तो मुझे ऐसा लगताता की सायद में इतना सारा काम करती हूं अपर नीचे आती हूं, वेड उठाती हूं। रहने, बहुत सारे आपको पता है यहाज इसका से मेरा घारडन तो इतने भारी भारी, घंवले वगएरा, कट्टे वगएरा मैं उठा लेती हूं तो मुझे असे लगता है कि मैं थोड़ा ज़्यादा काम कर लेती हूं इसके वर से पैरों में तद रहता है तो जब मुझसे थोड़ा सा जादा बर्दास नहीं होता था तो मैं पेन किलर ले लेती थी पेन किलर में रोज नहीं लेती थी दो से तीन दिन मैं बर्दास करती थी फिर जब लगता था कि नई भई अब चल ही नहीं पा रही हूं तब मैं पेन किलर लेती थी फिर धीरे धीर करके मुझे ऐसा लगा कि नहीं यह पेन की ऐसे ठीक होने माला नहीं है में चावल बंद कर दिये मैंने दही वगरा तो में वैसे भी नहीं लेती हूं लसी बंद कर दिय जब भी मौसम ठोड़ा चेंज और दूसरी बात यह है कि जब मुझे लगा कि नहीं ऐसे ठीक होने वाला नहीं है मैं डॉक्टर के पास गई डॉक्टर को दिखाया बताया अपनी परिसानी तो उन्होंने भी बस वह यह कि अपने पास से दवाई दे दी कुछ नहीं थोड़ा सीजन चेंज हो रहा है मौसम थ बीच में परिसान हो गई आप सबको पताया रेगुलर दबाई खाऊ तो मतलब बोड़ी का मुझ का टेस्ट मतलब की तक गंदस हो जाता आप सबको पताई है मैं ने छोड़ दी फिर बहुत परिसानी हो गई तो मैं परसो डॉक्टर के पास जाना सो चाहसमन को बोला तो हम कल रात जिजन ये वीडियो शूट कर रही हूं मुझे नहीं पता ये वीडियो किस दिन आप सबके साथ मैं सेयर कर पाऊंगी तो मेरे ख्याल से मैं दो जून को डॉक्टर के पास गई थी उन्होंने मेरे कुछ टेस्ट बगरा लिखे और सब कुछ मुझ से पूछा मैंने कब लिया था क्या लते हो कोई परिसानी है कोई भीमारी है सब कुछ पूछने के बाद उन्होंने बोला कि मुझे ऐसा लग रहा आपको एकसरे कर लो ठीक है अभी कर लेते हैं क्योंकि फिर दुबारा आने में अपॉइंबंबंट लेने में फिर काफी टायम हो जाता है तो जब आए हैं तो सारा कुछ कर लेते हैं तो उनों ने दोनों पैरों का मेरा एक सरे किया मैं भी बैक कैमरे से दिखाऊंगी और दो तीन टेस्ट लिके थे वो टेस्ट भी मैंने आज सुबा ही करवाए है और मैं नहा ली हूँ वापस आके तो मैंने फुल बाजू का आज सूट पहन रखा है नहीं तो मैं आपको जुरू दिखाती है हाथ में से इतनी बड़ी सुई भरके मेरा ब्लड निकाल लिया पहले ही बड़ी में ब्लड की कमी होती है मेरे और उसके बाद इतना सारा खुन निकाल ले मैं तो डेक के डर ही गई थी होई तो सारा खुन मेरा निकल गए चलो कोई बात नहीं और टेस्ट पता है आपको इतने महेंगे टेस्ट हुए है मेरे ओ बगवान में क्या बताओ तीन टेस्ट हुए है और वो तीनों टेस्ट दो हजार रुपे की है मैं तब सुनके ही शोग गई मैं कि इतनी महेंगी टेस्ट है और आप बिलेव करोगे 2000 के मेरे टेस्ट हुए है 1500 की मेरी दवाई आई है 10 दिन की इतना दमें कमाती भी नहीं हो जितना खर्च हो रहा है मझे पर और जो डॉक्टर की फीस है वो 500 रुपीस की गई है आने जाने का मतलब मिला कि एक ही दिन में इतने पैसे खर्च होगे मैं आपको क्या पता हूँ तो रिपोर्ट दिखाती हूँ मैं आपको बैक कैमरे से गुस्ता भी आ रहा है कि टाइम पर मैंने धिहान नहीं दिया और खाने पिने पर ध्यान नहीं दिया नहीं तो आप सबको यह बोलूँगी ज़रा से भी परेशानी हो तुरन डॉक्टर को दिखाओ काम तो सारे जिन्दी कभी खतम ही नहीं होते है बस हम काम काम के चक्तर में आ बस यूँ ही रह जाते है कर ल cahum तू दोस्तो बेख कैमरेसे मैं आपको दिखारी हूँ यह है मेरे दोनों पैस और पहसरे जो ऑनों ने किता है और आप देखो मैं कैसे वेत्ति हूँ थिक्ग ना ऐसे वेत्ति हूँ रखाने के लिए मना किये कि आपको प्रेश सीधे रखे बैठने बताओ ऐसे सीधे रखे में कब तक बैठ हूँगी आप खुदी सोचो ठीक है मुझे पलोती नहीं मालनी है मुझे पैर नहीं मोडना है मतलब कि मैं क्या बताओ बस आपको आप खुदी समझ जाओ रोना भी आ रहा है और हुस्सा भी आ रहा है यह देखो दोनों पैरों के एक सरे हुए है मेरे ठीक है थोड़ी थोड़ी परेशानी जो है वो उनकी समझ में आ गई है कि क्या दिक्कत मुझे जो है वो हो रही है तो यह देखो यह दिखाती हूँ मैं आपको यह इतनी तवाईयों का खजाना है यह देखो यहाँ पर यह मेरे कुछ टेस्ट लिखे थे उन्होंने जो मैंने आज सुबा ही करवाए हैं तीन ही टेस्ट हैं वैसे तो और यह इतनी लंबी चोड़ी लिष्ट यह मेरी दवाईयों की है 10 days के बाद यह देखो यहां पर लिखा है 10 days के बाद मुझे वापस डॉक्टर के पास जाना है और यह जो है यह आप देख सकते हो यह चीजे मुझे नहीं करनी है हाला कि मेरा वेट जादा नहीं है फिर भी डॉक्टर ने बोला 64ug1 वेट को भी बोला है और कम कर लो तो मैंने बोला हाँ सही बात है मेरा पेट जादा है मुझे थासकि just कम करना है उन्होंने मुझे सीडिया चड़ने के लिए था सीडिया नहीं उतागम करणी और एक्सेसाइस के में लिए मुझे फिजियो थेरपी करवानी है फाइव डेज के लिए और ये सारी चीजे जो है उन्होंने मुझे बोली है और एक ट्यूब जो है वो भी दी है ये देखो ये है मेरा दवाई का डबा ये आप देख सकते हो किती साही दवाईया ये देखो देखो कितवी दवाईय में फी देख ना कल सुब्ह से मैंने आज कल रात से मैंने ये दवाईय सुरू कि यह देख Clearly और ये पूरी दस दिन के लिए आइना वाला तो यह निकालना विभ साथ ये परिसानी हो रही है इस वज़ा से हो सकता है कि आगे कुछ व्लॉग वगएरा ना आपाए और ये देखिए ये तो दवाईयों का डबा सारा हो गया और ये एक उन्होंने ट्यूब दी है फिजियो थेरपी करवानी है पैरो की सिकाई करवानी है उसके बाद मुझे य आ रहा मुझे ऐसा लग रहा है कि जो मेरी लाइफ हो गई थी बीजी वाली काम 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 अब वो सब कुछ ठप हो जाएगा और यहां मैं आपको दिखाते हूँ इसी के नीचे मेरा रखा हुआ है बिल ये देखिए ये दिखाती हूँ मैं आपको ये देखो ये मेरे दवाई इतनी सारी दवाई आप देख सकते हो तो इतना सारा सब कुछ आप देखो तो मेरे ना जब मैं चोटी थी तो ये मेरा right leg जो है इसमें मैं चोट लग गए थी मुझे मतलब कि मैं बहुत चोटी थी मेरी हैल से second class में थी तो यहां पढ़ना मुझे गाड़ी से टकर लग गई तो राइट लैक की मेरी हड़ी जो थी वो डैमेज हो गई थी तो मेरे इसी पैर में मुझे ज्यादा परिसानी आ रही है हाला कि मैंने डॉक्टर से पूछा भी कि एक्सरे देखकर उन्होंने कहा कि आपके जो खुटना है नी जो है उसमें गैप आने लगा है कुछ नहीं लाते हूं कुछ मींखाते हैं बहार का करी नहीं देखो घर का खाना खाना जरूरी है लेकिन उसके साथ आपको फल फ्रूट और उननट्स वगरा भी खाने चाहिए तो यह कह पाप तो इसकी वज़े से अब मुझे परिसानी होने लगी तो सबसे हाथ जोड़ गर प्रास ना करूंगी आप काम तो जरूर करो लेकिन थोड़ा अपनी बॉड़ी के तरह भी धिहान रखो सिर्फ एक्सिसाइज करने से यह घर काना खाने से आज कल के जमाने में नहीं चल रहा है क्योंकि आप सबको पता ही है खाना जो भी हम खा रहे हैं सबजियां हो रोटी हो जो भी हम खा रहे हैं उस सब में कैमिकल है ठीक है तो कैमिकल की वज़े से सिर्फ घर का खाना खाने से हमें वो सारा पोशन नहीं मिल रहा है जिसकी हमारी बोड़ी को जरूरवत है तो आप सूट कर रही हूं उस दिन में आपको टाइम दिखाओं कितना बज़ रहे हैं और सिस्टी जो है वो अपना काम कर रही है मैं दिखाती हूँ आपको यही मैं बैड पर बैट ही हुई हूँ यह रेखू और देखिए पी नव ग ena पर हमवे और आप बिलीव नी करोगे मुझसे सीडिया नहीं चड़ी जा रही है थोड़ा सा उंचाई पर चड़ने में मुझे प्रॉबलम हो रही है मेरे यह जो नी है यहां दर्द हो रहा है मेरे दोनों तरफ ठीक है तो अगर कोई इसे अच्छा सा डॉक्टर इस वीडियो को देख रहा है तो प्लीस आप मुझे सजेस्ट करना मुझे क्या करना चाहिए अगर आप बोलोगे तो मैं अपनी रिपोर्ट वगरत जो है वो भी आप सब के साथ आपके साथ सेयर करूंगी तो अगर कोई मेरा यूट्यूब फैमिली इसको देख रहा है तो आप मुझे बता सकते कि मुझे क्या करना चाहिए तो अगर मैं फिजियो थेरपी पर गई और अगर शूट कर पाई तो जरूर करूंगी आगे क्या करूंगी क्या नहीं करूंगी वो सब कुछ आप सब के साथ सेयर करूंगी तो बस आज का वीडियो इतना ही था क्योंकि आगे बस कुछ करने का म कुछ अच्छी बातें आप सब के साथ से कर पाऊं और जो 32 बार वाला फॉर्मुला है आप सब उसको करते रही है अगर कोई कर रहा था तो और कोई भी अगर प्रॉब्लम हो तो आप मुझसे पूर सकते हो मैं आपको बताऊंगी यह तो बच्पन की बात थी जो चोट लग ग है यह मुझे सर्फ पांच दिनों से हो रहा है और मैं पांच दिन के पांच दिन ही है आज तो जब ही मैं चली गई हूं तो डॉक्टर ने बोला है आप राइट टाइम पर आ गए हो बहुत से तो सालों इसको भोगते हैं और उसके बाद आते हैं आपका यह जो है वो दवा पांच दिन वहां जाओ उसे करो समझ लो अच्छे से फिर आकर अपने घर पर करते रहें सबसे अच्छा पांट मुझे यही लगा उनका चलिए फिर मिलते हैं नेक्स व्लॉग में थैंक्स पर वाचिंग